आज हम बनाएँगे टेस्टी Palak Tadka की सब्ज़ी। फ्रेंड्स, सेम तरीके से ये Palak Tadka की सब्ज़ी बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। और ये दाल तड़का हम बिल्कुल ढाबे स्टाइल से बनाकर रेडी करेंगे। जो दाल तड़का हम ढाबे में खाते हैं उसी तरीके से बनाएँगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है Rashmi ki rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इसे बनाने के लिए कढ़ाई में हम चार चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन और अदरक कूटा हुआ डाल देंगे और इसे हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। यहाँ पर मैंने एक प्याज को बारीक काट कर लिया है। इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर लाल होने तक पकाएँगे। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे और साथ में ही इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा मसाले डालते टाइम। अब हम इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं और मसालों को तेल सेपरेट होने तक पकाएँगे। ये देखिए मसाले बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं। आप कोई भी सब्ज़ी बनाएं, मसालों को पकाना बहुत ही ज़रूरी है। सारी चीज़ें डालने के बाद भी सब्जियां टेस्टी नहीं बनती है, क्योंकि मसाले अच्छे से पकाया हुआ नहीं रहता है। अब हम इसमें पालक डाल देंगे, जो हमने धोकर इस तरह से काट लिया है, और इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर लगभग पाँच से छः मिनट तक मीडियम आंच में पकाएंगे। इसे पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो गया है। तेल ऊपर दिखने लगा है, लेकिन इसे हम और पकाएंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम में लगातार चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए पाँच से छः मिनट लगातार चलाते हुए पका लिया है। अब देखिए इसका रंग ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें हम एक कटोरी चने की दाल डाल देंगे, जिसे हमने पहले ही बना के रख लिया था, डाल देंगे और साथ में ही अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
लास्ट में इसमें हम हरी धनिया के पत्ते डाल देंगे। हरी धनिया को मिक्स करने के बाद हम इसे और एक मिनट तक पका लेंगे ताकि इसकी खुशबू सब्ज़ी में अच्छे से आ जाए। तो ये सब्ज़ी बिल्कुल अच्छी तरह से बनकर रेडी है। अब हम इसमें तड़का लगाते हैं। तो इसके लिए गैस ऑन करेंगे, उस पर एक कलछी रखेंगे, इसमें हम एक चम्मच घी डाल देंगे और घी जैसे ही गर्म हो जाए गैस ऑफ कर देंगे। हम इसमें डाल देंगे एक पिंच हींग डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसे हम दाल के ऊपर डाल देंगे। देखिए इस तरह से हम दाल के ऊपर तड़का लगाएँगे और इसे हम मिला लेंगे। तो आप इसे रोटी, चावल, पराठा, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल में जो नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें।